तो आज की बड़ी खबरों के बारे में आज के वीडियो के अंतर्गत हम चर्चा कर लेते हैं और जानेंगे आखिरकार आज के वीडियो के अंतर्गत 10, 12 और B A B S C B com या फिर इंजीनियरिंग मेडिकल या फिर जो है जो M A M S C M com इन सभी को से रिलेटेड जो छात्रवृत्ति का फॉर्म भरा जाता है, इसको लेकर के खबर आई है, उस खबर के बारे में हम चर्चा कर लेते हैं। आइए शुरू करते हैं वीडियो लेक्चर। हाय दोस्तों, मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूँ आपके अपने YouTube channel ShuKla StudyPoint में। यहाँ पर आपके सामने खबर प्रदर्शित हो पा रही है। समाज कल्याण विभाग ने कक्षा 11 और 12 के साथ स्नातक और स्नातकोत्तर, मतलब कि जो B A B S C B com होती है स्नातक कहे जाते हैं, स्ना-, स्नातकोत्तर जो कहे जाते हैं मतलब इसके बाद वाले, मतलब M A M S C M com या फिर जो अन्य डिग्री होती है यानी कि पी जी, ठीक। कक्षाओं के अलावा मेडिकल, इंजीनियरिंग, मैनेजमेंट, नर्सिंग जैसे अन्य जो व्यावसायिक पाठ्यक्रम हैं उन पाठ्यक्रमों के जो है बात की जाए गरीब व ज़रूरतमंद छात्र छात्राओं के लिए छात्रवृत्ति और फीस भरपाई के लिए ऑनलाइन आवेदन की समय सीमा बढ़ा दी गई है। इन कक्षाओं व पाठ्यक्रम में नए दाखिले जो लेने वाले स्टूडेंट्स हैं, लेने वाले और अगली कक्षा में जो प्रवेश करने वाले हैं या छात्र छात्राएँ 21 अक्टूबर के बजाय अब 25 अक्टूबर तक अब ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। प्रमुख सचिव के र-, मतलब जो के रविंद्र नायक जी हैं, उन्होंने मंगलवार को संशोधित समय सारणी जारी की है। यह जानकारी विभाग के संयुक्त निदेशक ने दी है। उन्होंने बताया कि यह संशोधित समय सारणी अनुसूचित जाति, जनजाति, सामान्य वर्ग के लोग, चाहे वो ओबीसी हों या फिर चाहे वह अल्पसंख्यक लोग हों, यानी कि सभी वर्गों के लिए लगभग बात की जाए छात्र छात्राओं के लिए लागू होगी। साथ ही साथ उन्होंने यह भी बताया कि इन कक्षाओं व पाठ्यक्रमों के छात्र छात्राओं द्वारा ऑनलाइन आवेदन करने की समय सीमा पहले 21 अक्टूबर तय की गई थी, इसे बढ़ा करके अब 25 अक्टूबर कर दिया गया है। इसके बाद छात्र छात्रा द्वारा दिए गए ऑनलाइन आवेदन में हुई त्रुटियों जैसे कि बात की जाए हाई स्कूल के रोल नंबर तथा आय जाति निवास प्रमाण पत्र के क्रमांक और आवेदन के क्रमांक को संशोधित करने और उसे राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र लखनऊ की ओर से छात्रवृत्ति के पोर्टल पर स्टूडेंट सेक्शन में प्रदर्शित करने के लिए छात्र जो होंगे छात्र सेक्शन में प्रदर्शित करने के लिए जो छात्र या छात्रा होंगे उनके द्वारा ऑनलाइन आवेदन पूरे करने और फाइनल प्रिंट आउट निकालने से 3 कार्य दिवसों का समय तय किया गया था, इसे अब 2 कार्य दिवस पर किया जाएगा। तो एक प्रकार से ये खबर आपके सामने हम थी, हमने प्रदर्शित कर दी। साथ ही साथ जिन छात्रों का अभी तक वार्षिक परीक्षा फल यानी रिजल्ट जो है वह नहीं आया है, या सेमेस्टर वाला रिजल्ट मतलब जो छमाही वाला रिजल्ट यानी सेमेस्टर वाइज जो परीक्षाएं होती है उसका रिजल्ट या फिर चाहे ईयरली एग्जाम्स होते हैं उनका रिजल्ट अभी नहीं आए हैं, वह छात्रवृत्ति के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ऐसे छात्र परीक्षा फल का इंतजार ना करें। आवेदन में रिजल्ट not yet declared का विकल्प जो होता है उसको चुनें और उसको चुनने, चुनते हुए ऑनलाइन आवेदन सबमिट कर दें। आवेदन की अंतिम तिथि 25 अक्टूबर है। कई संस्थानों और कोर्स में छात्रों का परीक्षा फल या सेमेस्टर का रिजल्ट जो है अभी तक नहीं आया है। जिला बात की जाए जिला समाज कल्याण अधिकारी डॉक्टर अमरनाथ यति बताते हैं कि छात्र तुरंत आवेदन कर दें, चाहे उनका रिजल्ट आया हो चाहे ना आया हो, नेक्स्ट कक्षा के लिए वह अपना परीक्षा जो एक प्रकार से बात की जाए जो छात्रवृत्ति के लिए आवेदन होता है वह कर सकते हैं। रिजल्ट not yet declared का विकल्प जो होता है उसको भरने के बाद पूर्णांक व प्राप्तांक में शून्य शून्य भर दें। जो पूर्ण अंक मतलब आपका जो पूर्णांक जितने नंबर का मतलब आपका पेपर होता था उसको भी आपको नहीं भरना है, आप उसमें शून्य भर दें। और साथ ही साथ जो प्राप्तांक मतलब जितना नंबर आपको अभी चूंकि रिजल्ट आया नहीं तो इसीलिए आपको जो भी नंबर नहीं मिला, कुछ नहीं मिला तो आप जीरो उसमें भर दीजिएगा, भर दें। ऐसे छात्रों का डाटा संदेह संदेहास्पद श्रेणी में आ जाएगा, संदेहास्पद डाटा सुधारने का समय भी मिलेगा, मतलब वह भी दिया जाएगा। ओके, साथ ही साथ ऐसे छात्र छात्राएं तब तक अपने रिजल्ट को भर कर फॉर्म का मतलब फॉर्म सबमिट कर दें, वह प्रक्रिया में शामिल हो जाएगा। संदेहास्पद डाटा को सुधारने के लिए मात्र छः दिन का समय मिलेगा। बाद में नई सार जो समय सारणी है उसके अनुसार छात्र 11 से 16 नवंबर तक संदेहास्पद डाटा को ठीक कर सकते हैं, मतलब कि 11 से 16 नवंबर तक आप इसको सही कर सकते हैं, जो भी रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद में। ठीक, 11 नवंबर को छात्र संस्थान व कल्याण अधिकारी के जो है लॉगिन पर जो है संदेहास्पद डाटा आ जाएगा। इसके बाद छात्र एडिट करके अपने प्राप्तांक व पूर्णांक दर्ज कर दें, प्रिंट आउट निकाल लें, संस्था से भी परीक्षा फल अंकित कराते हुए सबमिट कर दें। आवेदन की त्रुटियों को सुधार कर छात्रों को हार्ड कॉपी 17 नवंबर तक संस्थान में भी जमा करना अनिवार्य होगा। तो यह एक प्रकार से खबर थी जो हमने आपके सामने रख दी। तो फिर मिलते हैं हम किसी इसी सनसनी फैलाने वाली खबरों के साथ, जो एक प्रकार से आपसे रिलेटेड होगी, सनसनी फैलाने वाली नहीं, जो आपकी आपसे रिलेटेड होगी, आपके जो है दैनिक जीवन से रिलेटेड होगी, साथ ही साथ आपके विद्यालय परिसर से रिलेटेड होगी, विद्यालय जीवन से रिलेटेड होगी, उसके बारे में चर्चा करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। साथ ही साथ B.A से संबंधित कोर्सेज जो होते हैं SHUKLA STUDY POINT पर जो है बिल्कुल करवाए जाते हैं। आपको शुक्ला एस अकेडमी और M.A cracker दो तीन चैनल और हैं, उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वह भी अपने ही चैनल है। ठीक, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।